दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे साल 2020 में सबसे ज्यादा बिकने वाली गाड़ियों के बारे में। कौन सी हैं वो 10 गाड़ियां जो सबसे ज्यादा बिकी हैं साल 2020 में, और दिसंबर महीना डिसाइड करेगा top 10 में कौन रहने वाला है। तो शुरुआत कर लेते हैं आज की इस वीडियो की टेंथ पोजीशन पर आने वाली hyundai Grand i10 के साथ। जनवरी से लेकर नवंबर तक पूरे भारत में इस गाड़ी की इक्यासी हजार छह सौ सड़सठ यूनिट्स बिकी हैं। Hyundai Grand i10 Nios ये गाड़ी पेट्रोल, डीजल और सीएनजी तीनों ही वेरिएंट्स में मिल रही है मार्केट में, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में। 20 टू 25 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख तेरह हजार रुपये से शुरू होती है और आठ लाख छत्तीस हजार रुपये तक जाती है और दिल्ली ऑन रोड प्राइस पाँच लाख छिहत्तर हजार रुपये से शुरू होती है। नाइन पोजीशन पर आई है Hyundai की mid size SUV Hyundai Creta, जिसकी पूरे भारत में जनवरी से लेकर नवंबर तक छियासी हजार तीन सौ सत्तानवे यूनिट्स बिकी हैं। ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है। मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में 17 टू 21 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है। कुछ महीने पहले ही इसमें बेस वेरिएंट ई में पेट्रोल को इंट्रोड्यूस किया गया है। Hyundai Creta की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस नौ लाख बयासी हजार रुपए से शुरू होती है और सत्रह लाख तैंतीस हजार रुपए तक जाती है। ऑन रोड प्राइस ग्यारह लाख बारह हजार रुपए से शुरू होती है। एट पोजीशन पर आई है मारुति की Eeco. मारुति Eeco की जनवरी से लेकर नवंबर तक पूरे भारत में अठासी हजार दो सौ पैंसठ यूनिट्स बिकी हैं। ये गाड़ी पेट्रोल और सीएनजी दोनों में मिलती है मैनुअल ट्रांसमिशन में। 16.11 kmpl का माइलेज पेट्रोल वेरिएंट के लिए क्लेम किया जाता है और सीएनजी के लिए 30.47 किलोमीटर पर केजी का। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस तीन लाख बयासी हजार रुपये से शुरू होती है और चार लाख छियानवे हजार रुपये तक जाती है और दिल्ली ऑन रोड प्राइस चार लाख तीस हजार रुपये से शुरू होती है। सेवेंथ पोजीशन पर आई है kia seltos, जिसकी जनवरी से लेकर नवंबर तक टोटल पूरे भारत में इक्यानवे हजार तीन सौ चौबीस यूनिट्स बिकी हैं। ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल दोनों ही वेरिएंट में मिल जाती है। मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में 16.1 टू 21 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस नौ लाख नब्बे हजार रुपये से शुरू होती है और सत्रह लाख पचपन हजार रुपये तक जाती है। दिल्ली ऑन रोड प्राइस ग्यारह लाख सात हजार रुपये से शुरू होती है। सिक्स पोजीशन पर आई है मारुति की Ertiga और एक्सएल सिक्स। दोनों की कंबाइंड यूनिट जनवरी से लेकर नवंबर तक पूरे भारत में इक्यानवे हजार नौ सौ बीस बिकी हैं। दोनों ही गाड़ियों में सेम इंजन ऑप्शन यूज किए गए हैं। दोनों ही गाड़ियां आपको पेट्रोल में मिल जाती हैं, लेकिन Ertiga में आपको एक सीएनजी का ऑप्शन ज़्यादा मिल जाता है।
दोनों ही गाड़ियाँ मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन मिल जाती हैं। 17.99 टू 26.2 किलोमीटर पर केजी का माइलेज क्लेम किया जाता है और Delhi ex showroom price XL six के लिए नौ लाख पिचासी हज़ार रुपए से शुरू होकर के ग्यारह लाख बावन हज़ार रुपए तक जाती है और Ertiga के लिए सात लाख उनसठ हज़ार रुपए से शुरू होकर के दस लाख तेरह हज़ार रुपए तक जाती है। फिफ्थ पोजीशन पर आई है मारुति की DZIRE, जिसकी साल 2020 में जनवरी से लेकर नवंबर तक एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ एक यूनिट्स बिकी हैं। ये गाड़ी केवल पेट्रोल वेरिएंट में मिलती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में 23.26 टू 24.12 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख नवासी हज़ार रुपये से शुरू होकर के आठ लाख इक्यासी हज़ार रुपये तक जाती है और दिल्ली ऑन रोड प्राइस छः लाख अड़तालीस हज़ार रुपये से शुरू होती है। फोर्थ पोजीशन पर आई है मारुति की Wagon R, जिसकी साल 2020 में पूरे भारत में जनवरी से लेकर नवंबर तक एक लाख तीस हज़ार छः सौ चौदह यूनिट्स बिकी हैं और ये फोर्थ पोजीशन पर आ गई है। ये गाड़ी पेट्रोल और सीएनजी दोनों ही वेरिएंट में मिल जाती है। मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में 20.52 टू 32.52 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस चार लाख इक्यावन हज़ार रुपये से शुरू होकर के छः लाख रुपए तक जाती है और दिल्ली ऑन रोड प्राइस चार लाख नब्बे हज़ार रुपये से शुरू होती है। थर्ड पोजीशन पर आई है मारुति की Alto. जनवरी से लेकर नवंबर तक साल 2020 में इस गाड़ी की एक लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ छत्तीस यूनिट्स बिकी हैं। पेट्रोल और सीएनजी दोनों में ही मिल जाती है। केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में 22.05 kmpl to 31.59 kilometre पर केजी का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस तीन लाख रुपए से शुरू होकर के चार लाख अड़तीस हज़ार रुपए तक जाती है और दिल्ली ऑन रोड प्राइस तीन लाख सत्ताईस हज़ार रुपए से शुरू होती है। साल 2020 की सेकेंड हाईएस्ट सेलिंग कार है मारुति Baleno. इस गाड़ी की जनवरी से लेकर नवंबर तक पूरे भारत में एक लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ छप्पन यूनिट्स बिकी हैं। अगर इसके साथ साथ ग्लांजा, जो कि इसका ही बैच वर्जन है और टोयोटा के द्वारा लॉन्च किया गया है, उसको भी ऐड कर दिया जाए तो उसकी अट्ठारह हज़ार पाँच सौ चौहत्तर यूनिट ऐड की जाए तो इस गाड़ी की टोटल यूनिट होती हैं जनवरी से लेकर नवंबर तक एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ तीस, यानी कि ये हाईएस्ट सेलिंग कार हो जाती साल 2020 के लिए। लेकिन अभी एक महीना बाकी है और देखते हैं कौन सी पोजीशन पर रहती है। फिलहाल कुछ महीनों से ये सेकंड हाईएस्ट सेलिंग कार चल रही है, प्रत्येक महीने ये सेकंड नंबर पर ही आ रही है। मारुति की Baleno आपको केवल पेट्रोल वेरिएंट मिलती है मैनुअल और सीवीटी ट्रांसमिशन में। 19.56 टू 21.96 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख सत्तर हजार रुपए से शुरू होती है और नौ लाख तीन हजार रुपए तक जाती है और दिल्ली ऑन रोड प्राइस छह लाख उन्नीस हजार रुपए से शुरू होती है। और नंबर वन पोजीशन पर आई है सितंबर के महीने से लेकर अब तक नंबर वन पोजीशन पर ही बनी रहने वाली मारुति सुजुकी Swift, जिसकी जनवरी से लेकर नवंबर तक पूरे भारत में एक लाख बयालीस हज़ार छः सौ चौंतीस यूनिट्स बिकी है। ये गाड़ी आपको केवल पेट्रोल वेरिएंट में मिलती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में 21.21 के एमपीएल का माइलेज क्लेम किया जाता है और दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख उन्नीस हज़ार रुपये से शुरू होकर के आठ लाख दो हज़ार रुपये तक जाती है और दिल्ली ऑन रोड प्राइस पाँच लाख उनहत्तर हज़ार रुपये से शुरू होती है। तो दोस्तों, ये थी साल 2020 में जनवरी से लेकर नवंबर तक सबसे ज़्यादा बिकने वाली 10 गाड़ियां। अगर आप सबसे ज़्यादा बिकने वाली एसयूवीज़ के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं जो साल 2020 में जनवरी से लेकर नवंबर तक सबसे ज़्यादा बिकी हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बता सकते हैं। या इस वीडियो को लेकर के आपको कोई सुझाव हो तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। OkCar 247 YouTube channel पर आप लोगों के सपोर्ट के द्वारा आज पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरे हो चुके हैं। Thank you for your support and thank you for watching this video.